दोस्तो रियल वी का C2 फोन जो है इंडिया के अंदर लॉंच ओ चुका है और 15 मई से 12 बजे फ्लिप कार्ट पे अवेलेबल भी हो जाएगा 5,999 रुपे से फोन चालू होता है लगवक्त सभी को स्पेसिफेकेशन के बारे मालूम है लेकिन आज इस टॉपिक पर मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ हो सकता है ये मैत करने के बाद शायद आपके पास कुछ और भी उप्शन आजा है और आपको 15 मई तक वेट करने की जुरुत ना पड़े दोस्तों मेरे नाम है संदीप और चानल का नाम है टेक वानी बिना वक्त गवाई वीडियो को फटा फट सार्ट करता है सबसे पहले मैं कॉन्फिगरिशन के बारे में बात कर लेता हूँ जो रिल भी का C2 है उसके नार आपको 6.1 इंचिस के HD प्लस दिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि 720P के उपर चलती है दो वेरेंट इसके नार आपको देखने को मिलते हैं 2GB RAM और 16GB Storage वाला और 3GB RAM और 32GB Storage वाला जो प्राइस है वो 5999 रुपे होने वाले हैं 2GB RAM और 16GB Storage के और 7,999 रुपे होने वाले हैं 3GB RAM और 32GB Storage के बात करता हूँ बागी की Configuration के बारे में तो इसके नार आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है साथ ही आपको 13MP प्लस 2MP का रियर कैमरा देखने को मिलता है और 5MP आपको फ्रेंट कैमरा देखने को मिलता है Helio के P22 प्रोसेसर के उपर ही चलता है जो की 12nm की टिकनालजी भी बना हुआ है और 2GB गार्ट सी फिक्वेंसी पे चलता है तो मोटा मोटा अगर बात करते तो काफी अच्छा फोन देखने को मिलता है क्योंकि dewdrop notch आपको देखने को मिलती है काफी अच्छी diamond cut finish आपको देखने को मिलती है हाफ fingerprint scanner इसके अंदर नहीं है लेकिन face unlock का feature आपको देखने को मिल जाता है तो 5000 की range के अंदर, 6000 की अगर बात करते हैं तो देखने में काफी अच्छा phone ही लगता है हमें लेकिन वहीं अगर थोड़ा सा comparison करते हैं क्योंकि ऐसा बोला जाता है मार्केट में अगर एक शीज लेने जाओ तो थोड़ा सा research हमें कर लेना चाहिए तो ऐसे में जो थोड़ी बहुत research मैंनी की है वो मैं आपको screen के उपर दिखाता हूँ मैं screen पर पूरी configuration दिखाता हूँ ताकि आप अच्छे से compare करें सके एक तरफ मैं C2 phone को रखता हूँ और दूस तरफ मैं दूसरे phones रखता हूँ सबसे पहले मैं बात करता हूँ Asus के Max M1 phone के बारे में जिस सिंदर आपको snap brand का 430 का process देखने हो मिलेगा 3GB की RAM इस सिंदर आपको देखने हो मिलती है और 32GB की storage सिंदर देखने हो मिलती है 5.45 इंचिस का HD plus display देखने हो मिल जाएगा और 13 Megapixel का rear camera और 8 Megapixel का आपको front camera देखने हो मिलेगा 4000 image की battery सिंदर आपको देखने हो मिलती है साथ ही fingerprint scanner और face unlock दोनों का feature देखने हो मिलता है दोस्तो price में जो फर्क है वो लगभग 500 रुपे का है लेकिन आप configuration में अगर फर्क देखने हो मिल जाएगा वहाँ पर आपको 2GB RAM और 16GB की storage देखने हो मिलती है आपको 3GB RAM और 32GB की storage देखने हो मिलती है काफी अच्छी configuration आप ले सकते है यहीं पर मैं बात करता हूँ 7999 पर पहले model की तो उसको मैंने compare किया है Asus के Zenfone Max M2 से और यह phone आपको 8499 पर का मिल जाता है आपको Qualcomm Snapdragon 632 का process देखने हो मिलता है जो कि काफी अच्छी gaming भी इसके अंदर आपकी हो जाती है 3GB की RAM और 32GB की storage देखने हो मिलेगी वहीं पर 6.26 inches के आपको HD plus screen देखने हो मिलती है rear में आपको dual camera देखने हो मिल जाएगा जो कि 13MP प्लस 2MP का है और front में आपको 8MP camera देखने हो मिलेगा दोस्तों इसके अंदर आपको 4000 mAh की battery देखने हो मिलती है तो आपको क्या better मिल सकता है अब मैं बात करता हूँ कि range वही है extra पैसा नहीं कर्च करना है मले 6000 से 8000 के बीच की range है तो कौन सा phone ले सकते है दोस्तों एक phone जो आज ही launch हुआ है वो है Infinix का Hotstar 3 और इसकी configuration के अगर मैं बात करता हूँ तो इसके दर आपको 6.21 इंचीज का HD plus display देखने को मिल जाएगा साथ ही आपको rear में triple camera देखने को मिलता है जिसके दर आपको 13 megapixel प्लस 2 megapixel और एक आपको low light sensor camera देखने को मिल जाता है जो 13 megapixel camera है 1.8 के aperture पर चलता है तो काफी अच्छी pictures आपको देखने को मिल जाएगी 8 megapixel आपको front camera देखने को मिलता है 2GB RAM और 32GB storage आपको देखने को मिलेगी Helio के A22 processor पर चलता है जो कि 2 gigaards की frequency पर चलता है साथ ही 12 nanometer की technology बनावा यह processor है Face unlock और fingerprint scanner दोनों आपको देखने को मिल जाएगी और यह phone आपको 6,999 रुपे का flip card पे मिल जाएगा तो यह phone जो है वो 6,000 से 8,000 के बीचे मतले 7,000 की range में आपको देखने को मिलता है और एक phone जिसके वारे में बात ना करूँ तो वीडियो पूरा नहीं होगा वो है Redmi car 7 अब यह phone भी market के अंदर आ गया है और यह phone आपको 8,000 से नीचे के price पर देखने को मिल जाता है दो वेरेंस ने आपको देखने को मिलता है 3GB RAM और 32GB storage और 4GB RAM और 64GB storage इसके नदर आप भी Snapdragon का 632 का processor आपको देखने को मिल जाएगा काफी अच्छा यह phone है 8,000 से नीचे की range में तो अगर आप अभी भी सोच रहे हैं कि Realme C2 जो है उसका wait 15 मही तक करना चाहिए तो आप कर सकते हैं phone में कोई कमी नहीं है अच्छा phone उसके लिए जा सकते हैं लेकिन मेरा first आपको बताना कि और भी option market में available है अगर आप wait नहीं करना चाहते है 15 मही तक का तो आज market के अंदर जो available है आप उन phones के लिए भी जा सकते हैं मैंने आपको comparison करके दिखा दिया है आप वीडियो को rewind करके मतलई पीछे back करके दुबारे से पूरे detail में comparison देख सकते हैं और जो उनसा phone आपको पसंदा आता है उसके लिए ले सकते हैं दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी next वीडियो के अंदर अगर वीडियो पसंदा है तो like जरूर कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजे कि मैं regular ऐसे वीडियो देखे आता रहता हूँ जल्दी मिलतें next वीडियो के अंदर